ओके, तो ये है iQOO 7, ये है oneplus Nord और ये है Mi 11X। इन तीनों फ़ोन का एक यूनिक, एक बेहतरीन कंपैरिजन बनता है दोस्तों। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो प्राइस सेगमेंट है इसमें कुछ गिने चुने ही फ़ोन है जो कि बहुत बेहतरीन है, लेकिन जो भी है वो सब बहुत बेहतरीन है। तो फिर इनमें से कौन सा ले, तो हम इस वीडियो में कुछ मेन पॉइंट हाईलाइट करने वाले हैं जिसके कारण आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और हो सके तो एक लाइक कर देना ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो आपको कौन सा भी फ़ोन लेना है तो हमेशा की तरह हम पहले प्राइसिंग देखेंगे। तो iQOO 7 जो कि अभी लेटेस्ट लॉन्च है, इसकी प्राइसिंग 31,990 है दोस्तों। अभी इसकी eight plus one twenty eight G B इसकी प्राइमरी वेरिएंट है दोस्तों। oneplus Nord के बारे में देखें तो 29,999 है प्राइस, लेकिन दोस्तों इसमें आपको twelve plus two fifty six G B वाला वेरिएंट देखने को मिलता है। वही आप बात करें Mi 11X में तो इसमें six plus one twenty eight G B वाला भी वेरिएंट है, लेकिन उसको हम इग्नोर करेंगे क्योंकि 30,000 में सिक्स जी बी वाला वेरिएंट आपको लेना मतलब पूरी गलत बात बन जाती है। इसीलिए 31,999 में eight plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको देखने को मिलता है। और इसमें देखिए तो OnePlus Nord twelve plus two fifty six G B बहुत बेहतरीन ऑप्शन है इनिशियली दोस्तों। लेकिन दोस्तों अगर हम विथ ऑफर के बारे में बात करें तो iQOO 7 with offer 27,990 में आपको मिल रहा है, जो कि एक बहुत बेहतरीन प्राइस बन जाती है। इसी प्राइस सेगमेंट में ये एक बेस्ट फ़ोन बन जाता है, ये हम आगे बात करेंगे ही। और OnePlus Nord with offer 28,999 तक और दोस्तों Mi 11X 28,499 में आपको देखने को मिलता है। ठीक है, प्राइसिंग तो बहुत बेहतरीन है दोस्तों, लेकिन गेमिंग के बारे में क्या, तो oneplus Nord की हमने ऑलरेडी गेमिंग टेस्ट की है। अगर आपको सिर्फ गेमिंग फ़ोन चाहिए होगा तो oneplus Nord सिर्फ गेमिंग के लिए नहीं है। iQOO 7 है वो 100% गेमिंग फ़ोन है दोस्तों, और उसमें स्पेशल फीचर ऐड किया गया है एक्सटेंडेड रैम का, यानी आपको एट जी बी रैम और अगर कुछ हाई एंड काम होगा तो RAM automatically extended RAM use करती है, जो कि थ्री जी बी की कही गई है दोस्तों। और उसके साथ इसमें dual chip है जो कि परफॉर्मेंस को और बूस्ट करने वाली है, इसीलिए iQOO 7 में गेमिंग बहुत बेहतरीन होने वाली है। और Mi 11X के बारे में बात करें तो ये भी एक बेहतरीन ऑप्शन बन जाता है, लेकिन अगेन आपको सिर्फ गेमिंग को टारगेट करना है तो iQOO 7 is the best option. तो गेमिंग हम किस बेसिस पे कह रहे हैं, ये तो इसके स्पेशल फीचर्स है, लेकिन iQOO 7 में आपको स्नैपड्रैगन 870 जो कि एक 5G है, oneplus Nord में आपको 765G देखने को मिलता है, Mi 11X में भी आपको स्नैपड्रैगन 870 देखने को मिलता है। ये तीनों फ़ोन 5G ज़रूर है, लेकिन एक 5G के बारे में बता दूं, अगर आप 5G को टारगेट कर रहे हो तो iQOO 7 और oneplus Nord में आपको सिंगल बैंड और Mi 11X में डुअल बैंड देखने को मिलता है, तो ये एक नोट कर लेना है दोस्तों। और अगर आप प्रोसेसर वाइज जा रहे हो तो बता दूं oneplus Nord का प्रोसेसर यहाँ पे कम देखने को मिलता है, क्योंकि स्नैपड्रैगन 870 अंडर 30 के बहुत बड़ी बात बन जाती है। ठीक है भाई, प्रोसेसर के बारे में तो क्लियर हो गया, लेकिन डिस्प्ले का क्या, मुझे गेम खेलने में तो मज़ा आनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये तो पक्की बात है। अमोलेड डिस्प्ले है दोस्तों तीनों के, लेकिन एक बात नोट कर लो, अगेन oneplus Nord में आपको 90 हर्ट्ज ही देखने को मिलता है, वही iQOO 7 और Mi 11X में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। और iQOO 7 और Mi 11X में आपको MEMC support देखने को मिलता है, जो कि एक्स्ट्रा फ्रेम्स ऐड करता है और जो पिक्चर क्वालिटी है वो आपको बेहतरीन देखने को मिलती है। अगर आप बड़े डिस्प्ले की तलाश में हो तो Mi 11X 6.67 inches के साथ आता है, बहुत बड़ा डिस्प्ले है। और OnePlus Nord 6.44 inches है और iQOO 7 6.62 inches के साथ देखने को मिलता है। अगर आप बहुत ज़्यादा गेम खेलते हो या फिर आपने स्ट्रीमिंग की ज़्यादा देर, तो सवाल आ सकता है कि लिक्विड कूलिंग है या नहीं। तीनों में अलग अलग दिखाई गई है। iQOO 7 की मुझे ज़्यादा बेहतरीन लगी, लेकिन फ़िलहाल वही है, फ़ोन 38 डिग्री 39 डिग्री तक 100% हो ही जाते हैं उतने गर्म। और गर्म हुए यानी मतलब उनकी बैटरी भी डाउन होने वाली है दोस्तों। जी हाँ बिल्कुल, इसीलिए iQOO 7 4400 mAh के साथ आता है, 66 वाट का फास्ट चार्जिंग है, कंपनी दावा करती है। 30 मिनट्स में ये फुल चार्ज हो जाएगा। वहीं नॉर्ड में आपको 4115 30 वाट के वार्प चार्ज के साथ देखने को मिलती है, या फिर बैटरी थोड़ी सी कम देखने को मिलती है as compare to other phones. और 42 से लेके 45 मिनट्स में ये फुल चार्ज हो जाता है। इसकी भी हमने प्रैक्टिकल टेस्ट की हुई है। Mi 11X के बारे में बात करें तो 4520 बड़ी बैटरी देखने को मिलती है दोस्तों, और चार्जिंग सपोर्ट है 33 वॉट का। यानी अगर आपको बैटरी बैकअप भी मैटर करता है बहुत ज़्यादा तो Mi 11X आपको एक बेहतरीन ऑप्शन बन जाता है दोस्तों। और अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, बहुत आप 3-4 साल 5 साल आपको फ़ोन प्रोटेक्टेड रखना है, तो जी हाँ दोस्तों iQOO 7 में कोई ऑफिशियली कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट नहीं है। oneplus Nord और Mi 11X Corning Gorilla Glass 5 के साथ आते हैं, तो ये एक नोट कर सकते हो, एक मेन पॉइंट बन जाता है। अगेन दोस्तों अगर आपको साउंड क्वालिटी भी बहुत मैटर करती है तो क्लियर कर दूं, oneplus Nord में सिंगल ड्यूअल स्टेरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं दोस्तों। वही Mi 11X और iQOO 7 में टॉप और बॉटम का आपको ड्यूअल स्पीकर देखने को मिलती है, जो कि एक थ्री डी साउंड क्रिएट करने में बहुत बेहतरीन हेल्प करता है। और कैमरे के बारे में क्विक लुक डाले तो तीनों में दोस्तों 48 मेगापिक्सल OIS camera देखने को मिलता है। oneplus Nord का हमने टेस्ट किया है। iQOO 7 भी कुछ Camera सेंट्रिक फ़ोन नहीं है और हमेशा से होता आ रहा है कि Xiaomi के Camera बेहतरीन देखने को मिलते हैं, अच्छे ऑप्टिमाइज्ड होते हैं, तो इसीलिए हम Mi 11X का Camera बेहतरीन बोल सकते हैं दोस्तों। तो ये सब मेन पॉइंट्स है दोस्तों, हमने कवर अप कर लिए हैं। अगर आपको डिटेल लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हर एक की दी गई है। iQOO 7 gaming centric phone है, अगर आपको गेमिंग फ़ोन के तलाश में हो या फिर आपके हाई एंड कुछ काम होते हैं तो आप iQOO 7 को प्रेफर कर सकते हो। और अगर आपको ओवरऑल यूज चाहिए होगा, मतलब ए टू जेड आप एवरेज सी गेमिंग करते हो, एवरेज सा Camera यूज़ करते हो, एवरेज सा आपका यूज़ है, तो oneplus Nord सबसे बेस्ट ऑप्शन बन जाता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा Camera पे फोकस कर रहे हो, क्योंकि 48 मेगापिक्सल, और अगर आपको थोड़ा सा कैमरे पे ज़्यादा ध्यान देना है तो Mi 11X एक बेस्ट ऑप्शन बन जाता है। तो ये तीन पॉइंट्स में थोड़े से डिफर बन जाते हैं ये तीनों फ़ोन। अगर आपको और भी कुछ सवाल होगा, डाउट होगा, तो हमने आपके सामने और कुछ वीडियोस प्रेजेंट किए हैं, तो आप वो भी देख सकते हो, यानी आपको थोड़ी और हेल्प हो जाएगी। तो जल्दी से जाइए और वो वीडियोस भी देख लीजिए।